हेलो एवरिवन वेलकुम बाक तो आर यूटीव चैनल इंग्लिश ओनास हब आई होप आप सब ठीक है तो आज की वीडियो के अंदर हम करने वाएं लेसन 12 जिसका नाम है बायो डैवरस्टी एन इट्स कंजर्वेशन चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को फर्स टॉपिक है हमारा इन से दुन एक से तू कंजर्वेशन अब बायो डैवरसिटी पहले जान लेते इन से तू हो तक है यह एक मेथड होता है जिसके अंदर कंजर्व करते हम जितने भी लिविंग स्पीशीज होते हैं इस पैशली जो वाइल होते है और इंडेंजेर होते है अपने लिविंग है अपने ही थी कंसर्व करते हैं उनके इन्वायमेंट में इनसे तो बायो डैवरसिटी में इंडिया के पास 589 PAs है मतलब की पुरेटर एरिया जसके अंदर से 89 नाशनल पार्क्स है और 500 बागी के वाइल लाइफ संचुरीज है ओवर 100 PAs हैं जो की अंडमा निकोबार में हैं जो प्रिजर्व करता है स्पेशल आइलेंड एकोसिस्टम नेक्स्ट आता है हमारा X सेतू कंजर्वेशन इसके अंदर कंजर्व करते हैं स्पीशीज को इनके नाशनल हैबिटाइट के बाहर केरफुली एक कंट्रूल सिचुएशन में जैसे की बोटैनिकल गार्डन हो गए फॉर प्लांट्स और उडिलोजिकल पार्क्स फॉर आनिमल्स इसके अंदर बीडिंग प्रोग्राम भी आ जाते हैं जूस के अंदर प्रवाइट करते हैं वो केरफुली आनिमल्स को जो मॉडर्न जूस हैं उनका फंक्शन होता है ब्रीड करना इंडेंजर्ड स्पीशीज को अज पार्ट ओफ कंजर्वेशन प्रोजेक्ट सक्सेस्फुली जितने हुए हैं कि यहां पर कुछ एग्जाम्पल जिसने मदरास में क्रोकोडाइल ट्रस्पांग है सक्सेस्फुली ब्रेट थ्री क्रोकोडाइल मतलग तीन अवी तक हो गया है वहां पर गुचाली जू ने ब्रेट करें बिग्मी होग दिल्ली जू ने अवी तक ब्रेट करें रेर मनिपूर ब्रो आंटलर्ड दियर नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कंजर्वेशन ओफ कल्टिवेटर्स एंड लाइफ स्टॉक ब्रीट्स तो बहुत सारे ट्रडिशनल राइस के विराइटी अभी तक डिसपीर हो गए हैं जो पहरे थे जिससे अब हार्ड हो गया डेवलाप्मेंट हमारे लिए और जो डिजीस क्रोप्स थी मतलब जो राइस थी अब वो नहीं रही और यूज करना राइस को जीन बैंक से बहुत एक्सपेंसिव और रिस्की हो जाता है तो फार्मर को इंकरेज करना चाहिए कि वो ट्रडिशनल विराइटी उस करें प्रिजर्व करें जेनिक डाइवरसिटी बट लोग क्या इंटरेशिट थी था है क्षक क्षक च्छब्टी से बन जाया क्रॉप और जल्दी से च्छ राइस दी वो बैनेफिट जो मिल रहें डिशनल क्रॉप्स के वह एप्रॉशेट नहीं करते है नेक्स्ट आते हैं नेक्स्ट आपिक में हमारे बायोर्जिकल डिवरसिटी अ एक nation के लिए acid हो जाती है hence उसको conserve करना as in biodiversity conserve करना बहुत greater significance हो जाता है हमारे लिए कुछ objectives given है हमारे हाँ पर पहला है to conserve conserve करना पहला इसका objective है फिर क्या next है sustainable use करना जितने भी components है biodiversity next objective इनका जितने भी benefits निकल रहे हैं biological diversity उसको हर एक में equally share करना अब next हम देखते हैं कुछ provisions of the act पहला देखते हैं कि जो genetic material इंडिया का outside country specific approval इंडिया government के नहीं कोई भार भीज सकता next है कोई भी आके claim नहीं कर सकता किसी bio diversity वे patent Indian government के knowledge या permission के बिगेर next है वही share करना benefits यो भी आ रहे हैं bio diversity, looting, transfer of technology, monetary returns, joint research and development, joint IPR ownership, etc. next हम देखते हैं कैसे conserve करते हैं sustainable use करते हैं biological resources sustainable मतलब कम से कम use करना habitat and species protection और projects ये कुछ projects हैं जो इसमें use होते हैं next है genetically modified organism को use करना setting up national state local biodiversity fund जिससे support मिल सके conservation के लिए next है setting up a biodiversity management committee local level पे, local village level पे state biodiversity boards के जिससे authority मिल जाए की हर एक जखा पे authority हो चिदाने के लिए next है इस act के functions क्या होते है पहला है advice करना central government को कोई भी matter related हो conservation of biodiversity next sponsor करना investigation चाहदा ज्यादा लोगों को औरना के investigation करो इस matter पे higher करना short term consultant short period के लिए six point है collect करना publish करना data related to conservation of biodiversity फिर जितना ज्यादा हो सके mass media के तरफ बढ़ो और information पहुचाओ फिर eight point है का हमारा plan करना organize करना training program जो कि यहां पे लोग काम करते है biodiversity में और nine point रहेगा हमारा की prepare करना N.B.A. का annual budget 10th point में हम देखते है recommend करना central government को और posts बनाए next देखेंगे हम की officers जो है और servant जो authority है उनको अप्रूफ करना recruitment में था जिसने ज़्यादा हो सके ज़्यादा लोगों को यहां पे लाना 13th point में हम देखते हैं की written instruction दिये जाते है state biodiversity boards को जिससे वो अच्छे से काम कर सके related to biodiversity अब next 14 में लिखेंगे हम reports भीज़ते हैं central government को कैसे functioning हो रहे है authority की implementation of that सारे reports भीज़ जाते हैं last point 16 में हम देखते हैं necessary steps लेना जैसे की legal experts hire करना और कोई भी इंडिया के बाहर कोई भी इंडिया की biodiversity को claim ने कर सकता patent पर claim ने कर सकता illegal manner में यहाँ पर हमारे सारे के सारे वाले functions खतम होते हैं next topic पर बढ़ते है need for conserving biodiversity क्या need हैं कुछ factors हैं जो बताते हैं कि क्या need हैं present or potential use करना क्या हम पता नहीं है कि especially कि क्या use हो सकते हैं जीज होगे हमें भी future में अच्छा use हो जाएं components का biodiversity के essential part है maintain करने का earth पर life support system और इससे biosphere भी support करता है human life क्योंकि biodiversity में आता है next हम इधर देख सकते है conservation और biodiversity में conservation हमने पढ़ी है in-situ और ex-situ in-situ में आ जाएंगे national parks wildlife sanctuaries biosphere reserve sacred groups in-situ में आ जाएंगे quality हम पर चुके है in-situ वो होता है जह हम protect करते हैं endangered animals या species को उनी के खुद की habitat में और इसमें especially wildlife conservation mostly in setu में ही होता है large reserve जो maintain होते हैं वो इधर ही होते है largely species next है egg setu egg setu मतलब प्रेट करने endangered plants animals को move करके safe place में उनके national habitat में यह human भी कर सकते हैं traditionally और newer technique से next देख सकते हैं national parks and sanctuaries इंडिया की यह सारी हैं हम इस इंडिया के map में देख सकते हैं कितने सारे national parks and sanctuaries हैं हमारे बस अब एक case study है project tiger यह पढ़ते हैं so basically project tiger यह launch हुआ 1st April 1973 और यह sponsor किया था government of India ने जिससे population of tiger और उसके national habitat बचा रहे main objective क्या है population बचाना preserve करना उसको scientific economic aesthetic cultural ecological values के लिए तो बेसके लिए tiger reservation extra habitat यह होते है local people इसे जरिया कमा लेते है अपने livelihood कमाने का यह strategy दोनों tiger और जो local people हैं उन दोनों को support कर रही है next है botanical gardens तो हमारे पास 1500 botanical gardens arboretum national plant collection world में है और यह biggest collection होते है plant diversity के नेचर के भार यह places बहुत important होती है conservation के लिए education के development के अगर इनमे हम ज्यादा money डाल दे और valuable tools यह जो better tools अगर हम इसमें डाल दे और यह जो है यह save करता है most world's endangered plant species जो already इसमें grow कर रहे हैं बारह सो से पंदरह सो थेटन species में next है zoological parks तो basic philosophy के पीछे कि creation more times we understand कराना environment और ecological balance create करना meaning मतलब जो strength होती है born people or living earth में वो create करना और कोई भी ऐसे picnic spots नहीं बनाना और बहुत सारे एक से तो wildlife conservation के लिए center बनाना जो world zoo conservation strategy है वो conclude करती है evolution zoo का जिसमें बहुत सारा conservation होता है wildlife का कुछ एक से तो conservation of wildlife zoo में points है क्या कर techniques होती है यहाँ पर क्या कर deal होती है देखते हैं पहला है captive breeding यह बहुत important strategy है यह government और non-government दोनों organization यूज करते है captive breeding program endangered or threatened species को familiar बनाता है इस program से जिससे वो preserve करते है species को breeding program के तुरू जैसे सीता कोई लोग अभी preserve कर रहे next है embryo storage and transfer technology तो इधर embryo transfer होता है और इसमें artificial insemination होता है जो की develop होता है laboratory animals, farmer animals की तो basically बहुत potential use में आ सकता है कि यह improve करता है reproductive organ जो की endangered species का होता है यह technique बहुत सारे mammals के लिए अभी work out करी है तो अगला जो हमने इसमें पड़ा था point artificial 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 insemination यह एक नए technology है इसके अंदर sperm froze होते हैं और और बाद में use होते हैं यह another facility of breeding program की जिसके अंदर genetic diversity sperm किसी भी egg में add हो सकता है जिससे fertilization बाद में होता है बहुत सारे cases में यह हुआ है बहुत साल पहले black footed ferret 6 individual में हो गए थे बट इसके जुरूब हो 16 में हो गए next is somatic cell cloning यह cloning एक new technique है scientist use कर रहे है endangered species को बचाने के लिए यह भी technique है यह जो sheep पे अपना ही गए थी बट अब बाकी mammals पे भी लोग कर सकते है next is fostering इसके जुरूब जो egg laying mammals है यह जो animals है वो जितने एक produce कर सकते है उससे जादा produce कर सकते है जैसे कि rearing and whooping green successful हुआ है species इनकी population 21 birds 941 में 300 हो कई थी 1996 में next is translocation इसके अंदर animals को एक environment से दूसरे environment में shift कर जायता है यह होता है introduction और introduction से जो नीचे पढ़ने वाले है introduction में क्या होता है इसके अंदर translocation मतलब shift और उसकी habitat से एक historical distribution area में और उस area के लिए यह लोग exotic species हो जाते है क्योंकि new type आ गया है तो यह handle लोना चाहिए care के साथ extreme needs के साथ next है reintroduction इसके अंदर translocation होती है outside कोई historical distribution इससे या तो जो existing population है वो boost हो जाते है या फिर new population बनती है जब कोई origin population die हो जाती है यह भी handle होना चाहिए extreme care और needs के साथ और इस पर सड़ी अच्छी से हो जाने चाहिए seed bank की preserve करता है germ plasm को seed bank में या gene bank में यह टेखनीक है excedo conservation of plant species की next है seed storing तो store करना germ plasm seed bank में बहुत inexpensive रहता है space efficient रहता है इससे allow होता है large population little genetic erosion के साथ grow करना next है हमारा point natural reserve natural reserve important होता है एक biodiversity conserve करने के लिए यह contribute करते है natural reserve growth के लिए re-emphasis करते हैं low biodiversity में जितने भी जो loss होते हैं वो recover हो जाते है पहला है इसमें biosphere reserve तो यह internationally recognized area है जो promote करते है balance humans और biosphere के बीच में तो क्या हो रहा है human की population increase हो रही है और हम जाते से जादा natural wild lands पे हम निर्भर हो रहे हैं और wild species पे निर्भर हो रहे हैं उससे इन सब की population कम होती जा रही है और इसी के अंडर यह program और biosphere reserve initiate हुआ था under man and biosphere program जिसमें conserve होता है habitat conservation होता है species conservation होता है next हम देखते है wetlands इंडिया के wetlands distribute हुआ है geographical regions range करते हैं cold wet तक warm tropical तक wet southern of peninsula तक important Q है हमार लिए wetland इसमें कुछ reasons देखे है पहला reason wetland एक good example है wetland जो एक typical एक region के लिए हो सकते जैसे की mangrove forest है वह एक represent करेगा उस type का tropical wetland next है tropical wetland पे लिए water cycle में food chain में और बाकी ecological processes में जो important होते हैं ecosystem के लिए जो wetland होते हैं यह बहुत rare बिलते और unusual होते हैं यह जो wetland होते हैं यह home होता है बहुत सारे species का जो risk भी होते है extension के next wetlands wetlands बहुत सारे fish, shellfish और aquatic organisms के घर होते हैं for example चिलका औरीसा में बहुत सारे dolphin है जो move करते हैं around area जहां पे lake meet करती sea में wetlands help करते हैं nutrient recovery में cycling में release करता है excess nitrogen deactivate करता है phosphate remove करता है toxins chemical और heavy metals को absorption के through plant और treatment करता है wastewater का और जो coastal wetlands होते हैं वो unique होते हैं क्यूंकि वो जो natural आ रहा होता है barrier natural barrier यह बन जाते हैं erosion जो cause होता है sea के द्वारा sea level rise हो जाता है जो में जो threat होता है coastal communities के लिए expert believe करते हैं यह जो network है mangroves का यह उन्हें protect कर सकता है man crew wetland in India और Bangladesh already act करते हैं इसके लिए storm से बचाते हैं जो Bay of Bengal से आ रहा है wetlands help करते हैं flood को कम करने के लिए recharge करते हैं groundwater reduce करते है surface और erosions और next है हमारा natural wetlands of India जितने भी wetlands हैं इंडिया के वो connect होते हैं river system से north or south के और दूसरे हाथ पर यह बहुत सारे purple soil करते हैं जिसे की launch हुए हैं जिससे river system better हो सके हैं जो provide करते हैं wetlands better करते हैं जो की बियार सासत लोच में हैं पंजाब के वहां पहां पहां बाकरन अंगल डैम पंजाब में कोसी बैरेज बिहार नेपाल के बॉर्डर पे major concentration mangroves country में हमारे सुंदर्भन और अंडवा निकोबर आइलेंड के वहां पहां पहें जो hold करते हैं 80% of mangroves इंडिया में next topic है हमारा hot spot of biodiversity यह देखा कि है कि कितने सारे species earth पे एक concentrate हो रखें मतलब एधर एक जगा पे वही species है क्यों क्योंकि यह जो spots है यह possess करते है qualities जिससे यहां पे high species richness हो सके geographical region जो support करे species को threatened हो जाते है destructions उन्हें कहते है hot spot or biodiversity वह जगात है जो कि जहांँ बहुत सारे richness मिलते हैं हम इस species की but फिर भी threatened होते हैं हमारे human habitation के वज़ा से next है कि हम कैसे identify कर सकते हैं कि यह ही है hot spot दो categories होती है February category हम देखते है area जिसमें high percentage मिले हमे plant life का जो और कहीं नहीं मिलेगा वैसे plant उधर ही उस area में हो और वह hot spot irrepressible हो उस area में 30% और लेस उसकी original vegetation में जो इंडिये injured हो या threatened हो और at present 36 hot spot है world में और out of these 36 hot spot चार hot spot इंडिया में हेमाल्याज में इंडो बर्मा में सुन्द लैंड्स में और Western Ghats और श्रीलंका में IC UN Red List यह IC UN एक organization है जो responsible assessment species करता है survey करता है जिसमें monitor करता है species हर country के और उनको different categories में डालता है और यह publish होती है सबके report rate data list में और यहां हमारा chapter खतम होता है यहां तक देखी लिया है तो like, share, comment, subscribe करते हुए ही जाना और अगर कुछ समझना है तो comment down करते न और यह आपको PDF free में बिलकुL free में हमारे telegram channel पे मिल चाहेगा अंटिल देन थैंक्स आवचिंग बाइ खत्तम बाइ बाइ टाटा गुड़बाइ बाइ बाइ बाइ